Hello everyone, welcome to my YouTube channel. आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं एक जॉब अपॉर्चुनिटी के बारे में जो कि यूपीएससी ने अपनी वेबसाइट पर पोस्ट की है। जॉब वैकेंसी का नाम है केमिस्ट। अब अगर हम बात करें इस जॉब अपॉर्चुनिटी के बारे में तो जैसा कि मैंने पहले ही आपको बता दिया कि यूपीएससी, जिसे हम यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन कहते हैं, जो कि आईएएस जैसा प्रेस्टिजियस एग्जाम कंडक्ट करवाती है, उन्होंने अपनी वेबसाइट पर इस वैकेंसी के बारे में बताया है। अगर आप एडवर्टाइजमेंट नंबर 22/2022 देखेंगे तो वहां पर आपको बहुत सारी ऐसी वैकेंसीज दिखेगी जो कि यूपीएससी ने पोस्ट की है। उनमें से एक वैकेंसी है केमिस्ट की, जिसके बारे में आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं। देखिए, इस वैकेंसी का जो नंबर है वो है double two double one double two one three double two six. Position का नाम मैंने आपको पहले ही बता दिया, केमिस्ट है। ये जो वैकेंसी है वो मिनिस्ट्री ऑफ माइंस में है और इसके अलावा अगर हम बात करें ऑर्गेनाइजेशन की तो वो है Indian Bureau of Mines. Total number of vacancy की अगर हम बात करें तो टोटल तीन वैकेंसी है, दो अनरिजर्व कैटेगरी के लिए और एक है ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के लिए। अब अगर हम बात करें इसके पे स्केल की तो देखिए पे स्केल आप सभी जानते हैं सेंट्रल गवर्नमेंट की ये जॉब है, तो सेवन्थ सीपीसी लेवल और लेवल जो है वो टेन है। यहाँ पर जो पे स्केल होगी वो फिफ्टी सिक्स थाउजेंड वन हंड्रेड से one lakh seventy seven thousand five hundred rupees. तो आप देखिए बहुत ही अच्छी, बहुत ही हैंडसम सैलरी यहाँ पर ऑफर की जा रही है। और इसके अलावा यहाँ पर जो है टीए और एचआरए जो है वो तो एक्सक्लूड है, तो आप समझ सकते हैं कि सैलरी कितनी होगी। अब एज की अगर हम बात करें तो एज जो है वो not exceeding thirty five years as on normal closing date. अब यहाँ पर कुछ रिलैक्सेशंस हैं जो कि रिजर्व कैटेगरी के लिए है और वो आपको सारे के सारे जो और भी पॉइंट्स हैं वो आपको पता चलेंगे जब आप इस जॉब नोटिफिकेशन के साथ एक पीडीएफ भी है और उस पीडीएफ को जब आप पढ़ेंगे अच्छे से तो वहां पर आपको जितने आपके मन में डाउट्स है वो सारे क्लियर हो जाएंगे कि आपको अप्लाई कैसे करना है, कौन-कौन से डॉक्यूमेंट लगेंगे, सारा जो है वो उस पीडीएफ में अच्छे से लिखा हुआ है। तो मैं आप सभी से रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि आप अप्लाई करने से पहले at least ten to twenty minutes दीजिए, उस पीडीएफ को अच्छे से पढ़ लीजिए। देखिए अगर आप इतनी बड़ी जॉब के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो आपको पहले उस जॉब से रिलेटेड जितने भी पॉइंट्स हैं कि आपको क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स लगेंगे, क्या-क्या क्वालिफिकेशन आपको रिक्वायर्ड है, ये सब कुछ आपको पता होना चाहिए। मैं इस वीडियो में आपको केवल ब्रीफली इस जॉब के बारे में बता रहा हूँ, सारी डिटेल दे पाना बहुत ही इंपॉसिबल होता है। वो मैं चाहूँगा कि हर स्टूडेंट अपने एंड पर एटलीस्ट इतनी इन्फॉर्मेशन तो वो जरूर गैदर करे कि उसको उस जॉब से रिलेटेड क्या-क्या पॉइंट्स हैं, कौन-कौन सी क्वालिफिकेशंस रिक्वायर्ड है, इसके अलावा क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स होने चाहिए, ये सब कुछ पता होना चाहिए। तो मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि आप उस पीडीएफ को अच्छे से पढ़ लीजिएगा अप्लाई करने से पहले। अब अगर हम यहाँ पर बात करें एसेंशियल क्वालिफिकेशन की तो देखिए एसेंशियल क्वालिफिकेशन यहाँ पर master degree in chemistry from a recognised university और इंस्टीट्यूशन।
अब यहाँ पर एक्सपीरियंस भी मांगा है। एक्सपीरियंस कितना मांगा है? Three year experience in chemical analysis of ores and mineral from a laboratory recognized as a research laboratory by Council of Scientific and Industrial Research or Department of Science and Technology or any other such government organization carrying out chemical analysis of ores and mineral. तो देखिए एमएससी केमिस्ट्री होनी चाहिए रिकॉग्नाइज यूनिवर्सिटी के साथ, साथ ही साथ थ्री ईयर का एक्सपीरियंस भी यहाँ पर आपको रिक्वायर्ड होगा अप्लाई करने के लिए। और डिजायरेबल क्वालिफिकेशन क्या है? Doctorate in chemistry from a recognised university. तो ये डिजायरेबल है, यानी कि ये आपके पास नहीं भी होगा तो चलेगा, लेकिन जो एसेंशियल क्वालिफिकेशन है वो मस्ट है। और एसेंशियल क्वालिफिकेशन क्या है? MSc in chemistry plus three year experience of working in ores and mineral. इसके अलावा जो बात करें अगर ड्यूटीज़ की, तो देखिए क्या वर्क आपको वहाँ परफॉर्म करना होगा, तो वो मेजरली जो है वो ऑर्स एंड मिनरल की टेस्टिंग से रिलेटेड ही है, जो कि आप इस जॉब नोटिफिकेशन में पढ़ पाएंगे। प्रोबेशन आपका वन ईयर का होगा। Headquarter is in Nagpur, Maharashtra with service liability anywhere in India. Other details general central group A gazetted non ministerial और पोस्ट जो है वो परमानेंट है। तो काफ़ी अच्छी वैकेंसी है। यहाँ पर नंबर ऑफ वैकेंसीज तो कम है, लेकिन यूपीएससी में ऐसी वैकेंसीज लगातार आती रहती है जिसमें या तो एमएससी केमिस्ट्री चाहिए होता है या फिर एमएससी केमिस्ट्री के साथ कुछ सर्टेन ईयर्स का एक्सपीरियंस चाहिए होता है। नंबर ऑफ वैकेंसीज कम होती है, लेकिन इस टाइप की जो वैकेंसीज हैं उनमें जनरली इंटरव्यू के थ्रू सिलेक्शंस होते हैं। तो यहाँ पर कई सारे ऐसे बच्चे होते हैं जिनका कि सिलेक्शन हो जाता है इस टाइप की पोस्ट में। तो आपको यहाँ पर जो है वो as a MSc chemistry student her type की अपॉर्चुनिटीज़ जो आपके लिए आती है उसका एटलीस्ट पता होना चाहिए, जिससे आप अवेयर रहेंगे कि आपकी फील्ड में किस किस टाइप की जॉब अपॉर्चुनिटीज़ आ रही है। इस वीडियो को आप अपने फ्रेंड्स के साथ भी जरूर शेयर कीजिएगा। और जो मैंने इंपॉर्टेंट बात आपको बताई कि इस जॉब में अगर आपको लगता है कि मैं फर्दर इंटरेस्टेड हूँ तो उस पीडीएफ को आप अच्छे से पढ़ लीजिएगा, सारे पॉइंट्स को कि क्या-क्या क्राइटेरिया है, इसके अलावा आपको अप्लाई कैसे करना है और कौन-कौन से डॉक्यूमेंट आपको लगेंगे, ये सब कुछ वहाँ पर आपको मिल जाएगा। Thank you for watching this video.